पेट्रोलियम पतार्थ को बिख्री बाट निगम लाई भहरे को र थप नोक्सानी लाई मद्धे नजर गर दै मुल्य निर्धारन गर्न निगम को अधिकार संपन्य शंचालक समीत्य को मिती दोईजार उनाशी अशार पास गते को बैठक बाटा मिती दोईजार उनाशी अशार चो गते देखी लागवने गरी पूर्वन निर्णे अनुरूप नाई पेट्रोल लो डिजेल मा रू 10-10 गटाई पेट्रोल मा रू 21 र डिजेल मा रू 27 र हवाई इंदन मा रू 29 ले व्रिद्धी गरी पेट्रोल रू 109 डिजेल मटितेल को रू 192 र हवाई इंदन को रू 188 नया खुदरा मुल्य कायम गरिये को हो मुल्य ब्रिद्धी को कारण सर्वसालने पनजाने मर्का प्रति सचेद वई आम नागरीक लई प्रयोग गरने LP गैस मा निगमलाई प्रति सिलिंडर सास्ते 51 रुपिया घाठा भई रहन दा समेत कुने मुल्य ब्रिद्धी नगरी अथावत राखिये को छो बिगत केही समय यता अंतराश्ची बजार मा पेट्रोलियम पदार को मुल्य निरंतर बड़ी रहेको रा मुल्य समय जन नगरदा निगमलाई जेट मसांत सम्म करीब रुपचास अर्व गाठा हुन गएको रा इंडियन आइल कर्पोरेशन लाई बुजावनू परने रू 22 अरव बक्याउता रहेको ब्यहरा समय जन खारी गरवन चाहांचु इंडियन आयल कोर्परेशन लाई पेट्रोलियूं पदात खरीद गरनू खरीद बापत तीरनू परने बक्योता रखम बरदाई जाना नदीन रा आपूर्ती ब्योस्ता सहाज रा सुचारू बनाई राखना लागत अंडूपनाई मुल्य समाय जन गरदाई जानू परने ब्योसाइक प्रयोजन का लागी अलग-अलग मुल्य काइम गरन निगम संचालक समितिका सदस्टिको सहिजकत्तमा सरोकार वाला समेद को प्रतिनुत रहने गरी उपर समिति गठन गरीएको र सो ब्योस्ता छिट्टै कार्यानेन मा लियाई ने छो एसका साथ है नेपाल मा पेट्रोलिम पदार्तलो एल्पी गैस को आपूर्ति प्रनाली सहज व्यवस्थित पारदर्शी र प्रभावकारी बनाऊना नेपाल सरकार ले अप्रावनु परने अलपकालिन र देरकालिन नीति गठ कानुनी एबं संस्ता गठ सुधार का लागी विशे बस्तोरु समाब प्रतिवेदन पेश गर्ना नेपाल सरकार मंति फरस्थ बाटा राष्टी यजना आयका उपाद एक्षको नेतित्मा उस्तस्तरिय अध्यन कारेदल गठन गर्ने निने गरे को विशे समेत समानी सधर्मा जानकारी गराम चाहन्चु